जय श्री हरि, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Spiritual Gyan में। आज की वीडियो में हम जानेंगे नज़र लगने के लक्षण और नज़र को उतारने के अचूक उपाय। सबसे पहले नज़र लगने के लक्षण, पहला, हमेशा थकावट महसूस होना। दूसरा, सिर में दर्द व भारीपन रहना। सिर दर्द के साथ व्यक्ति हमेशा बिना वजह घबराहट महसूस करता रहता है। तीन, नींद की समस्या व बेचैनी। चार, काम करने में मन ना लगना। पाँच, नज़र लगने के कारण पेट में दर्द जैसी समस्याएं उत्पन्न होना। नंबर छः, नज़र लगने के कारण शरीर में कमज़ोरी महसूस होती है। नंबर सात, बिस्तर पर लाल या काली चींटियों का निकलना। नंबर आठ, कपड़ों में से अजीब सी गंध आना। नंबर नौ, त्वचा में बिना किसी कारण खुजली होना। नंबर दस, अचानक उल्टी आना, दस्त लगना। ग्यारह, अत्यधिक तनाव होना। नंबर बारह, बिना बात के धन संबंधी नुकसान होना। नंबर तेरह, अक्सर दूध का फट जाना। नंबर चौदह, लगातार वजन का घटना। नंबर पंद्रह, आँखों का भारी रहना। नज़र लगने के लक्षण हर व्यक्ति में अलग-अलग होते हैं। इनमें से यदि दो तीन लक्षण किसी व्यक्ति को हैं तो हो सकता है कि उसको नज़र लगी हो। ऐसे में नज़र दोष से पीड़ित व्यक्ति घर में ही किसी बड़े व्यक्ति से नज़र दोष का निवारण करवा सकता है। बात कर लेते हैं नज़र उतारने के अचूक उपायों की। नंबर एक, लहसुन, राई, नमक, प्याज के छिलके और थोड़ी सी सूखी लाल मिर्च लें। जिस व्यक्ति को नज़र लगी है ये सारी चीज़ें उस व्यक्ति के सिर से सात बार उतारकर आग में डाल दें। नंबर दो, एक रुई की बाती लें और उसे सरसों के तेल में डुबो दें। तत्पश्चात उस बाती को नज़र लगे व्यक्ति के ऊपर से तीन बार उतारें और फिर बिना टोके उसे जला दें। जब वो बाती पूर्ण रूप से जल जाएगी तब नज़र लगे व्यक्ति पर से बुरी नज़र का असर भी समाप्त हो जाएगा। तीन, बच्चे बड़े कोमल होते हैं, इसलिए उनकी नज़र भी कोमल और मीठी चीज़ों से ही उतारी जाती है। पानी, दूध, फूल या शक्कर से बच्चों की नज़र उतारना सही होता है। भगवान के मंदिर में रखे पानी के कलश से सात बार उल्टे क्रम से नज़र उतारें और किसी भी पौधे में वह पानी चढ़ा दें। इसी तरह भगवान पर चढ़े फूल से भी बच्चे की नज़र उतारी जाती है। नंबर चार, शक्कर या नमक से नज़र उतारने के लिए आप दोनों मुट्ठी में शक्कर या नमक भर लें और बच्चे के सिर से दोनों हाथ अपनी अपनी दिशा में घुमाएं। ग्यारह बार ऐसा करके शक्कर या नमक भरी मुट्ठियों को वॉश बेसिन में पानी की तेज धार में बहा दें। शक्कर और नमक के साथ लगी नज़र भी बह जाएगी। होप कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि लिखें। Thanks for watching.